नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। लगातार mulayam singh yadav को लेकर जो कि अस्पताल में भर्ती हैं उनसे जुड़ी, अ, तमाम अपडेट सामने आ रही है और कई सारी अफवाहें भी उड़ाई जा रही है उनके नाम की, उनके निधन की, लेकिन असल हकीकत हमारा चैनल लगातार आप सभी के साथ साझा कर रहा है। इस बीच आज भी कुछ बड़ी अपडेट आई और बीती रात भी उनके साथ कहीं ना कहीं जो उनका लगातार इलाज चला उस बीच उनको, अ, जीवन रक्षक दवाइयाँ भी दी गई, ऐसी खबरें सामने आ रही हैं। बयासी साल के हो चुके mulayam singh yadav इस समय ज़िंदगी की जंग लड़ते नजर आ रहे हैं और पहलवानी भी रह चुके हैं, आप जानते हैं बखूबी। अ, क्या इस बीमारियों को, एक दो बीमारी नहीं कई बीमारियां उनसे जुड़ी हुई हैं जिसका लगातार डॉक्टर इलाज कर रहे हैं। लेकिन इस बीच यहाँ पर हमारे साथ प्रांशी मौजूद है जिनसे उनका ताज़ा हेल्थ अपडेट जानना चाहेंगे कि इस वक्त क्या स्थिति है उनकी और कैसे यहाँ पर तमाम अपडेट सामने आ रहे हैं अस्पताल से।
जैसा कि दीपक आपने यहाँ पर तमाम जानकारियाँ दी और हम अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे धीरे-धीरे उनकी हालत में सुधार भी देखने को मिल रहा है। हालांकि स्थिति काफ़ी ज़्यादा इस वक्त बताई जा रही है कि नाजुक भी एक तरीके से। अफवाहें तमाम उड़ रही हैं, जैसा कि हर एक सेलिब्रिटी को लेकर तमाम अफवाहें उड़ती हुई नजर आती हैं और उसको लेकर यहाँ पर दर्शकों से यही अपील की जाती है कि उन अफवाहों पर बिल्कुल भी भरोसा ना किया जाए। लेकिन फिलहाल देखा जाए बयासी वर्षीय mulayam singh yadav जो इस वक्त आईसीयू में एडमिट हैं, उन्हें सीसीयू में भी एडमिट कराया गया था। अब फिलहाल धीरे धीरे रिकवरी भी देखने को मिल रही है, लेकिन दूसरी ही तरफ जिस तरीके से आपने बीमारियों का जिक्र किया, किडनी की समस्या से वह जूझ रहे हैं और इस समस्या को दूर करने के लिए उनके समर्थक भी हैं उनके साथ।
जी।
कई ऐसे समर्थक हैं जो किडनी डोनेट करना चाहते हैं। हाल ही में जो अपडेट सामने आया, akhilesh yadav को एक पत्र भी लिखा गया है। एक स्टूडेंट ने यहाँ पर अपनी इच्छा को भी जाहिर किया, वह हॉस्पिटल भी पहुंचे कि वह किडनी डोनेट करना चाहते हैं उन्हें। इस तरीके से देखा जाए mulayam singh yadav के चाहने वालों की भी कमी नहीं है, लोग उनके लिए आगे बढ़ रहे हैं। दूसरी ही तरफ वह अन्य बीमारियों से भी जूझ रहे हैं और उम्र के बढ़ते हुए पड़ाव पर जिस तरीके से अपनी पत्नी के गुजर जाने के बाद वह दिन पर दिन बीमार पड़ते चले जा रहे हैं और इस वक्त देखा जाए पूरा ही परिवार उनके साथ खड़ा हुआ है।
जी।
डिंपल यादव, akhilesh yadav उनकी सेवा में जुटे हुए हैं।
जी।
हम भी यही दुआ करते हैं कि वह जल्द से जल्द ठीक हो जाए और अपने घर वापस लौटें।
बहुत बहुत धन्यवाद उनकी जानकारी देने के लिए। लेकिन, अ, इस बीच जो और ताज़ा, अ, अपडेट सामने आई है, आज सुबह की अपडेट और रात को, अ, क्या हुआ और किस तरीके से उनका इलाज लगातार, अ, जारी है, आसिफ सर से जानना चाहेंगे। और जिस तरीके से उन्होंने कल जानकारी दी थी, बहुत अहम जानकारियाँ थी उनकी, अ, गंभीर बीमारियों से जुड़ी, लेकिन उन बीमारियों को लेकर कहा जा रहा है कि डॉक्टर जीवन रक्षक दवाइयाँ दे रहे हैं उनको और लगातार उनकी बीमारियों पर नज़रें बनाए हुए हैं कि कैसे उनको जल्द से जल्द दुरुस्त करके और फिर से जनता के बीच भेजा जाए। इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, शुक्रिया दीपक, इसमें कोई शक नहीं है कि लगातार पिछले रविवार से वो इस चीज़ से फाइट कर रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं। लेकिन देखिए, डॉक्टरों के जो रात में उनकी रिपोर्ट्स आए हैं, उन्होंने कहा कि देखिए कोई परेशानी नहीं है, मेन जो उनकी तकलीफ है वो किडनी से है और वो किडनी से ही जूझ रहे हैं। और इस चीज़ों को देखते हुए हमने जैसा बताया कि देश के तमाम दिग्गज जो है उनके लिए दुआएं कर रहे हैं। और कल ही जो है बुधवार को ही जो है लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी यादव, ये लोग भी फ़ौरन वहाँ मिलने गए हैं, फिर दुआएँ की हैं, उनके लिए मनोकामनाएँ की हैं। ऐसे साफ जाहिर है कि देखिए इस वक्त जो है सब जानता है कि mulayam singh का ये आखिरी ही वक्त है। यही वजह है कि कोई लोग भी नहीं चाहता कि उनसे मुलाकात ना हो पाए। हर एक लोग जो है कोशिश कर रहे हैं कि उनसे मुलाकात हो और सब दुआएं के बदौलत इस वक्त जो है उनसे स्वस्थ होने की ये कर रहा है। तो डॉक्टर्स ने एक
लेकिन आपने बीमारियों को लेकर कल जानकारी जो दी थी उसमें एक किडनी से जुड़ी थी और बाकी
बाकी देखिए यूरिन में इन्फेक्शन बताया जा रहा है, उनका ब्लड सर्कुलेशन काम नहीं कर रहा, चेस्ट में भी इन्फेक्शन है, फिर खाना नहीं खा पा रहे, तो आप समझ सकते हैं कि कितनी परेशानियां होंगी। ऑक्सीजन जो लेवल बार बार है वो अप डाउन यानी कि कम बेस हो रहा है, ये सबसे बड़ी खतरनाक है। कोरोना के वक्त हम सब ने सुना था ऑक्सीजन से कितनी परेशानी, तो ऑक्सीजन लेवल भी उनका जो है डाउन चल रहा है अभी।
जी बहुत बहुत शुक्रिया। ताज़ा अपडेट आपको देते हैं जो यहाँ पर आर्टिकल के ज़रिए यहाँ पर जानकारी जितनी भी सामने आई, जितनी भी हमारे तमाम सहयोगी ने जानकारी दी और कहीं ना कहीं वो बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी इस पूरे घटनाक्रम में, इस पूरे मामले पर। लेकिन यहाँ पर ताज़ा जानकारी कह सकते हैं कि आईसीयू का कहीं ना कहीं आईसीयू में उनका आज पाँचवा दिन है और यहाँ सीआरआरटी मशीन का सपोर्ट रखा गया। आप ये जान लेते हैं आखिर क्या होता है कि किस तरीके से संरक्षक मुलायम सिंह यादव को इस समय जीवन रक्षक दवाइयाँ दी जा रही है। गुरुग्राम के मेदांता हॉस्पिटल में लगातार एम्स के डॉक्टरों से भी यहाँ पर जानकारी ली जा रही है। दरअसल सीआरआरटी थेरेपी दी जा रही है। सीआरटी थेरेपी किडनी खराब होने पर सामान्य डायलिसिस के इलाज से बेहतर होती है। मरीज के शौक में होने पर डायलिसिस के बजाय सीआरआरटी मशीन का इस्तेमाल बेहतर रहता है। ये काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी है। कंटिन्यूअस रीनल रिप्लेसमेंट थेरेपी यानी सीआरटी मशीन आईसीयू में मरीज को लगा दी जाती है। नॉर्मल डायलिसिस मशीन एक मिनट में 500 एमएल ब्लड लेती है, वहीं सीआरटी मशीन से ब्लड की खपत कम होती है। सामान्य डायलिसिस दो से चार घंटे में होती है, जबकि सीआरटी मशीन लगातार चलती रहती है। इससे शरीर में क्रिएटिन का लेवल मेंटेन करने में ज़्यादा मदद मिलती है। इसके साथ ही किडनी के रिकवरी के चांस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लगातार यहाँ पर वरिष्ठ नेता यहाँ पर कह सकते हैं मुलायम सिंह यादव से मुलाकात करने के लिए पहुंच रहे हैं। तो ये थी उनकी आज की ताज़ा अपडेट जो भी यहाँ पर सामने। उम्मीद करते हैं जानकारी अब पसंद आई होगी। और सबूतों के साथ सारी जानकारी दी, कोई अफवाह नहीं, कोई यहाँ पर कह सकते हैं बहकावे वाली बात नहीं। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम बड़ी खबरों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।